कई सालों से मैं सिखा रही हूं कि मन एक युद्ध भूमी हो और आगे भी मैं यही सिखाऊंगी क्योंकि हमारे वैचारिक जीवन का प्रभाव हमारे जीवन के अनियक शेत्रों पर भी होता है हाल ही में हमने लोगों को ये मौका दिया कि वो मन के बार में मुझसे सवाल पुछे लाइव वेब कास्ट ऑनलाइन की द्वारा और आज मैं उने हमारे टीवी दर्शनकों के साथ बाटना चाहती हूँ मेरा मानना है कि यह उनके लिए भी मददगर साबित होगा तो जोईस ये अच्छी शुरुआत है और मेरा मन विचारों से भर गया था कि कहां से शुरू करें लेकिन हमारे पास पहले ही काफी सवाल इकठे हुए हैं दुनिया के हर कोने से तो अब हम फॉरण शुरुआत करते हैं जी और ये पहला सवाल है दक्षिन अफ्रीका से और इसमें सवाल पूछा गया है जब लोगों के मन में नकारात्मक विचार आते हैं जैसा कि अभी आप उस बदबुदार सोच के बारे में बात कर रहे थे कि आखरकार ये सोच आती कहां से है क्या ये ऐसा कुछ है जो महज मेरे दिमाग की उपज है खर सबसे पहले दक्षिन अफ्रीका के हमारे सारे दोस्तों को मेरा अभी वादन हमें आपसे प्रेम है और मुझे ये कहना है कि हमारे एक शत्रू है जिसका नाम है एबलस शातान लुसिफर दुष्ट आत्मा है जो हमारे मन में दुष्ट विचार डालना चाहता है बैबल कहती दो कुरंतियों अध्याए 10 में कि इस शत्रू से लड़ने है तू शस्त्र चाहिए क्योंकि वो हमारे मन में गड़ बनाना चाहता है और वास्तों में एक गड़ ऐसा क्षेत्र होता है जिसमें दुष्मन आकर रहता है और खुद को छिपाता भ कि मेरा जीवन हमेशा अप्रतिष्ठा का होगा और इसलिए मैं हमेशा ही दूसरी बहतर बात चुनती क्योंकि मेरी यही धारना थी कि मैं बहतर बातों के योग्या नहीं हूँ और मैं सोचती थी कि मेरा जीवन बरबाद हो गया है और जब मैं प्रभु के वचन का अधियन क तब मैंने ये सत्य जाना कि मुझे इस जूट को धूल चटानी है। मैं उसी की हगदार थी जो मुझे चाहिए था। और बाइबल हमें सिखाती है शैतान एक बड़ा जूटा है। और वो सत्य का बाप है और उसमें सचाई नहीं है। और जब तक हमें वचन के सत्य का ग्यान ना हो हम जान ही नहीं पाएंगे कि हमें दोखा दिया जा रहा है और हमसे जूट बोला। इसलिए मुझे लगता है कि सारे बुरे विचारों की शुरुआ शैतान में है पर कई बार हम खुद बुरे विचारों में इतने माहिर बनते हैं कि उसे ये काम करना ही नहीं पड़ता है। वटाती है हमारे लिए प्रभू की योजना में पर हमारे लिए शैतान की भी योजना होती है और कोई मानी या ना मानी इसी योजना में हम फस सकते हैं इसलिए प्रभू के वचन में बढ़ो मैं लोगों से हमेशा कहती हूँ कि प्रभू के वचन की सहमती में रहो आमोस ती कि आपके विचार में के लिघाँ नहीं पाइंगे कि आपके वेचार प्रभू से हैं या स्याइटान से हैं परीपुर्णा में गुलामी में साल साल success जी रही थी कई साल यानि तब मैंने शैयर 32-35 साल की हुई थी और उन दिनों में जा रही थी पिर प्रभू के वच्चन की वास्ताविक्ता सच्चाई क्या है जिस पर मुझे अपनी जिंदगी की बुनियाद रखनी थी। मैं चर्च में सर्फ धार्मिक फर्ज निभाने जाती थी पर जब मुझे ये एहसास हुआ कि प्रभू का वच्चन क्या है और इसी के द्वारा मेरे मन का नवी नहीं करन होकर मैं यही तरीके से सो सकती हूँ तब मेरी कहाने बिलकुल बदलते हैं। असरक्षा की भावना ये बात मेरे लिए रोचक है कि सबसे पहली बात जो प्रभू हमें देना चाहते हैं और जिस विशय में कुछ कहना चाहते हैं वो है धार मिक ताया प्रभू में सदा सीधे खड़े होना क्योंकि हमें से कई हमारी पूरी जिन्दगी गलत अहसास में च साथ करते रहते हैं और दूसरों को अपना प्रती द्वंदी मानते हैं जो तस्वीर हम कभी भी मान सिक पत्री में देखते हैं विस सब इतनी लिभावनी होती है कि शैतान हमसे आकर कहता है कि हमें भी इसी तरह दिखना चाहिए और यही हम जीते हैं तो हम वो नहीं है जो हम होना चाहिए और बाइबल कहती है कि अगर कोई मसी में है तो वो नई स्रिष्टी है पुरानी बाते बीत गई है हमारी पुरानी सोच भी और सारी बाते नहीं हो गई है हमें ये बदलाव एक ही जादूई पल में नहीं आता प्रभू के वचन का मनन करके ही हमारी नवीनी करण की भावना जागरित होती है दो कुरुंतियों 521 कहता है जो पाप से अग्यात होता है उसे हमारे लिए पाप ठहराया गया है कि हम मसी में परमीश्वर की धारमी तठहरे परमीश्वर हमें मसी में देखना चाहता है ताकि हम अपना भरोस और विश्वास प्रभू कि आप कहा हो और आपकी समस्या कहा है जिससे आप अंजान हो जब भी हम ये फिक्र करते हैं कि लोग हमारे बारे में क्या सोचते हैं तब हमारा अस्तित्व अन्य लोगों की राय और विचारों से नियंत्रित होता है तो अगर आप चाहदी हो कि आपका जीवन आशिशित हो आ अब एक ही बात समझाना चाहती हूँ, ये समझ से असुलज नहीं सकती, आपको प्रभू के वचन में मनन करके उन्हें उची आवाज में बोलना होगा, मैं मसी में परमेश्वर की धार मिकता हूँ और प्रभू मुस्से प्रेम करते हैं और उन्हें मेरी फिक्र है, लोग मेरी बार में क्या सोचने है, इसकी परवा करने की जरूरत नहीं है, जंग तो सदर हती है, पर आप ये जंग जीत सकते हो अगर आप प्रभू के वचन से सीख लेते हो, कि जंग कैसे जितनी है, अगला सवाल, स्प्रिंग फिल्ड मिजॉरी से सुजेन सवाल पूछती है, कि मैं रोजाना नकारात्मक व्यक्तियों से घिरी रहती हूं, और मुझे जानना है, कि उनकी नकारात्मकता से मैं अपनी भामनात्मक स्थिती कैसे बचाऊं और कैसा वहवार करूं। जरूर ऐसा करो पर यदि आप ऐसे हालात में हैं, जहां आप नकारात्मक व्यक्तियों के बीच हैं, तो एक जितना हो सके आप सकरात्मक व्यक्तियों के मध्य में रहों और उनकी तरह सोचने लोगों। मुझे ये जानने में आसानी होती है कि वाकिए में उन लोगों को समस्या है मुझे याद है जब ये शुनी कहा है पिता इन्हें माफ कर क्योंकि वे नहीं जानते वे क्या कर रहे हैं याद रुखो हमारे खलाफ आने वाले कई लोग यही जानते हैं कि हम क्या हैं वे अपनी तकलीफ के कारण ऐसा करते हैं एक और बात मुझे बतानी है सूजन जो बहुत जरूरी है आपको प्रभू के साथ रोजाना बहतरीन समय बिताना चाहिए क्योंकि परमेश्वरी आपकी सची ताकत है मेरी अपनी जिन्दगी में ऐसी कई बाते हुई जो गलत थी और इन बातों के बारे में मैं हाल ही में सोच रही थी जहां मैंने महसूस किया कि प्रभू ने मेरे मन में उन यादों को मिटाया या मुझे उन से चिपाया है तो मैं ऐसे हालातों से गुजर रही थी जो मुझे काफी दुख दे रहे थे तब किसी ने पूछा ये कैसे हो सकता है आप ये तकलीफ सहने के बाद भी ऐसा कैसे जता सकती हो जैसे सब कुछ ठीक हो और मुझे लगता है कि जो हमें उन्हें हमसे ज्यादा तकलीफ होती है क्योंकि मुझे लगता है कि जैसे हमारे कार में shock absorbers होते हैं और आपकी कार गहरे गड़े में जाती है तब आपको जोर से धक्का नहीं लगता वैसे ये प्रभ। ने हमारे जीवन में shock absorbers रखें है ताकि हम उन पर भरुसा कर सकें बाइबल हमें सिखाती है कि प्रभू सारी सांतवना के परमीश्वर है और वो हमें हमारी सारी कलेशों से सांतवना देते हैं तो अगर आप किसी नकारात्मक स्थिती में हो तो ये जरूरी है कि आप प्रभू के साथ अपना बेहतरिन वक्त गुजारो आपने ऐसा नहीं किया तो आपके लिए सब कुछ मुश्किल होगा पर यदि आप सबसे पहले प्रभू से कहेंगे प्रभू आज मेरी स्थिती जानते हैं मुझे यकीन है कि आपको नकारात्मक प्यक्ति के साथ जीना इसलिए मनजूर है क्योंकि आप जानते हों कि आप आपके लिए प्रभू ही यही इचा रखते हैं तो कहो प्रभू मुझे आपके सामरत की जरूरत है मैं जानती हूं कि जहां कहीं प्रभू आपको रखना चाहते हैं शौक अब्जोबर पूराने हो सकते हैं आपको जाकर उन्हें बदलना होगा अब सवाल आया है क्रिस्टा सी जो रहती है नौर्थ कैरोलीना में और कहती है व्यस्ना धीनता से संघर्ष करते हुए आप अपने मन की जंग को कैसे संभालेंगे देखे सबसे पहले तो आपको ये विश्वास रखना होगा कि कुछ भी आपको अपने नियंतरण में नहीं रख सकता सिवाए पवित्र आत्मा के जो आपको प्रभू के करीब रखेगा मेरे खाल से एक और बात है जिसके बार में शेयतान हमें फसाता है और वो है सोचना कि मैं इसे नहीं सहूंगी मैं इसे नहीं सgebenगी, ये मेरे लिए बहुत है- बहुत है. ये मुश्किल है, मुश्किल है… मैं आपको प्रोसाइध करना चाहूँगी, कि आप ये कहना छोड़ने की ये मुश्किल है, मैं नहीं कर सकती। ये मीरे लिए जयादा है। हाल ही में मैंने एक पुस्तक लिखी है पावर थोर्स और उसमें बारा बाते हैं जिनके बारे में आपको सुचना चाहिए क्योंकि ये आपके मन का नवीनी करन करने में मदद करेंगी और सबसे पहली बात मैंने ये लिखी थी कि मुझे शक्तिमान करने वाले मसी के द्वारा म कि इच्छा आपको होगी ही और ये आपके लिए थोड़ा ज्यादा होगा और शायद आप अपने पैर जमीन पर इस से पहले ये ध्यान रखें कि आप जो करना चाहते हैं वो आप नहीं कर पाओगे मुझे आप से ये कहना है कि सुबह सबसे पहले प्रभू से कहो प्रभू मुझे आपकी मदद चाहिए मेरा भरुशा सिर्फ आप पर है मैं नहीं मानती कि कुछ भी मेरे लिए ज्यादा है अगर आप मेरे साथ है ऐसे वचे न याद रखो प्रभू मेरे साथ है तो मेरा विरोधी कौन अगर प्रभू मेरी तरफ है तो मैं किस से जरूं एक शास्त्रभाग है जो पिछले महीने मेरे सामने तासगी से आया और मैंने जिस बारे में सिखाया भी था वो है एक युहना चार-चार लिखाया है तुम परमिश्वर के हो और तुम ने उन पर जय पाई है यानि दुश्टात्मा उपर यानि हमने शैतान को पहले से हराया और जय पाई है क्यों क्योंकि जो तुम है वो उसे बड़ा है जो इस संसार में है देखो जिस सत्य पर आप यकीन करेंगे वही आप पर सदा अधिकार करेगा यदि आप मानिंगी की व्यसना धिंता आप पर हावी है तो वैसा ही होगा अगर अब चाहती हो कि वही करें जो सिर्फ इतना सोचो कि मैं ये अगले पांच मिनिट तक कर पाऊंगी मैं एक घंटी तक ये प्रलोबन रोक पाऊंगी मैंने भी यही क्या था जब मैने दुमरपान चोड़ा था जिन जो शायद एक मामोली बात होगी उन व्यसनों की तुन्ला में जिन में अन्य लोग फसे ह पर ये भी मुश्किल था और मुझे याद है कि मैं रोजाना जीने लगी थी दूमरपान के बिना और हर अगला दिन पहले से आसान होता जा रहा था मैं ये कह सकती हूँ कि पहले हफ़ते का हर एक दिन मुश्किल था पर फिर उसके बाद हर एक दिन धीरे धीरे आसान होता गया और मैंने जाना कि पूरे तीस दिन तक मैं दूमरपान के बिना रह चुकी थी और जब ये तीस दिन खत्म होए तब मेरा वो संगरश मेरे लिए बाद में संगरश नहीं था कभी कभी ऐसे मोड़ भी आते हैं जब मुझे घुसा आता था या मैं किसी बासे परिशान होती थी या मैं ज्यादा ठक जाती थी और सिफ आदत के कारण सबसे पहले मैं सोचती ओ अब मैं एक सिग्रेट प्यूंगे पर अब मैं ऐसा कभी नहीं सोचती इतने साल दुमरपान के बिना जीने के बाद आखरी बाद जुमन में आती हो है तुम बदल सकते हो आजाद हो सकते हो येशु ने तुमें आजाद किया है आपको यही विश्वास करना है सुबह जल्दी उठकर कहो मैं इस से आजाद हूँ अब मुझे सिफ प्रभू येशु मसी का व्यसन है मेरी जरूरत वो है मुझे अब और किसी बात की जरूरत नहीं है और हमारे लिए ये जानना एहम है कि हमारा हर एक मसला हर एक व्यसन हर एक विचार हर एक भय प्रभू के वचन में ढख जाता है यानि हमें जिस बात का उत तर चाहिए, वो हमें वचन में मिरता है, लेकिन कई बार लोग ये सुनकर कहते हैं, कि ये बाते हमारी समस्या पर लागू नहीं होती, लेकिन येशु सब धग देते हैं, यदि पुत्रे तुमें स्वतंत्र करेगा तो तुम सच मुझ स्वतंत्र हो जाओगे, बाइबल कहती ह हर किसी के लिए वचन उपलब्ध है और ये सिर्फ हर किसी के लिए नहीं है, प्रभू का वचन उन सब के लिए है, जो परमीश्वर की च्छा जान कर उसके अनुसाद चलते हैं, और विवस्था विवरण में एक वचन यू कहता है, कि ये मत कहो की ये मुश्किल है, ये मत क कहते हैं, अगर हम सही बाते कहना शुरू करके प्रभू के साथ सहमत होंगे, तो हमारे मन का नवीनी करन होगा, हम जितना सही सोचेंगे, उतना ही सही सोचेंगे, और इसी तरह ये एक चक्र बनेगा, आपके मन के नवीनी करन का, जब आप यू कहेंगे कि नकारात्मक सोच, अब मुझे बेहद तकलीफ देती है अगर मैंना कारात्मक सोचना शुरू कर दूँ तो तो इसका मतलब ये होता है कि अगर मेरे मूँ से वही बाते निकलेंगी जो गलत है मैं कहूंगी मैं आनंद को चुकी हूँ और यही सिलसला चलता रहा तो मेरा वहवार बदलेगा माफ करना मैं दोबारा ऐसा कभी नहीं सुचूँगी सही कहां खेर आगे और भी सवाल है भिन भिन सवाल जो संबंदित है भै से व्यसना धीनता से और उन बातों से जिने छोड़ कर हम लोटे हैं और आगे जाना नहीं चाहते हमारे मन में जो विचार आते हैं जो भै से संबंदित होते हैं उस विशे में है अगला सवाल इसे पूछा है पैंसिल्वेनिया की मिशैल ने वो कहती है शैतान के हमलों का मुकाबला करते समय मुझे सामर्थे मिलता है पर मेरा मन कभी कभी संदे और भै से भर जाता है और कई बार ये बड़ा डरामना होता है तो इस भै से लड़ने के लिए आपकी द्वारा की गई अगवाई की मैभी लाशी हूँ बाइबल हमें सिर्फ एक ही वज़े देती है ताकि हम भै भी बीतना हो और वो है डरना नहीं मैं तेरे साथ हूँ अपने दम पर भै का सामना करना फिजूल है सबसे पहले जान लो कि प्रभू आपके साथ है दूसरी बात भै एक ऐसी आत्मा है जो हमारे मन में भै का एहसास जगाती है बाइबल कहती है कि प्रभू ने हमें भय की आत्मा नहीं दी है पर हमें सामरत और प्रेम की आत्मा दी है पर जब बाइबल कहती है कि डर ना नहीं तो इसका अर्थ ये नहीं कि आपको डर ना लगे मेरे ख्याल से हम सब को अपनी जीवन में कभी ने कभी डर लगता ही है डर ना नहीं का अर्थ डर के अधीन ना होना है वास्तों में डर शब्द का अर्थ है किसी बात से कहीं दूर भाग जाना हम अधीन हो सकते हैं चिंता मैं विचारों के डरावने विचारों के मैं यहां बैठ कर यू नहीं कह सकती कि मेरा मन कभी चिंती तो नहीं हुआ क्योंकि ऐसा होता है पर कई बार मैं इससे बचती और चिंतां से दूर होती है पर फिर भी एक बात जो हमेशा मेरे मन में आती है ये मेरे मन में आती है तो शायद ये आप के लिए हो सकती है मेरे मन को मेरे परिवार के साथ स्यादा दिक्कते होती है जब मैं बेहद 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 थक जाती हूँ मिसाल के तौर पर जब मैं अपनी सभाओं के लिए बाहर जाती हूँ और खुद को जूँक देती हूँ मेरे संदेश और मेरी सभाओं के लिए डेव पर क्रोधित होती हूँ और मेरे मन को आसानी से चोट पहुँचा सकती हूँ स्वाभाविक तोर पर अगर मुझ से किसी ने कुछ कहा तो मैं कहती हूँ कि उनके कहने का ये अर्थ नहीं था पर उस दिन मेरी भावनाओं को बड़ी आसानी से चोट पहुचती है तो मैंने सिखा है कि रवीवार को मेरी सभाओं के बाद मैं इस बात का ख्याल रखती हूँ कि मैं कुछ भी ऐसा नहीं करूंगी जो मुझे उकसा या ऐसा कुछ जिस से मुझे तनावाए मैं वो करती हूँ जो मुझे खोशी दे मैं उन लोगों के करीब रहती हूँ जो मुझे आनन दित करते हैं तो इस बात का ख्याल रखें कि आप अपनी देख भाल करें क्योंकि अगर आप हमेशा थके रहेंगे और इस वक्त मुझे यकीन है कि ये बात उन लाखों लोगों के लिए मददगार होगी जो मुझे देख रहे हैं अगर आप हमेशा थके रहेंगे आप सिर्फ तीन या चार घंटे सोते हो जबकि आपको ज़रूरत आट घंटे की तो देखो कितना मुश्किल होगा आपके लिए उन दिनों में अपनी सोच सही रखना जिन दिनों में आपको अच्छी नींद नहीं मिलती दूसरी बात जो हमें प्रभावित करती है वो है अपना जीवन अन्यंत्रित रखना और इसके लिए मुझे एक पत्रस पांच पसंद है जो कहता है सचेत रहो और जाकते रहो क्योंकि तुम्हारा विरोधी शैतान गरजने वाले सीन के समानी स्खोज में रहता है कि किस पर छपट कर उसे फाड़ खाए तो शैतान हर किसी को फाड़ कर खा नहीं सकता वो सही व्यक्ति की खोज में रहता है और वो सिर्फ ऐसे व्यक्ति को ही फाड़ कर खा सकता है जिसका जीवन अन्यंत्रित है अब तुम इसका आर्थ जान गई होगी जिंजा और इसे ठीक से समझ गई होगी मेरी जीवन में कई कई साल पहले मुझे अतिव्यस तता की आदत थी मतलब और जब भी मैं सोने चली जाती थी तो कोई न कोई काम बचा रहता था जिसे मैं करना चाहती थी पर अब मैंने अपना जीवन इस तरह सवारा है कि अब शाम पाँच बजे मेरी रात होती है मेरा काम पूरा होता है और मैं वो करती हूँ जिसे मैं प्यार से कुरसी चिकितसा कहती हूँ मैंने ये जाना है कि अगर मैं शाम को आराम न करूँ तो खास कर अब क्योंकि मैंने काफी कम साल जीए है आपको ज्यादा जीना है तो आप ये जरूर करें शाम का समय मुझे अपने लिए बिताना पसंद है मैं कुछ घंटे शांती सा आराम करती हूँ और कुछ मन चहा करती हूँ वरना मैं जल जाओंगी और मेरे ख्याल से आज हमारे समाज में एक अविश्वसनी दबाव है जिसे लोगों पर लाद दिया गया है हर किसी की बड़ी उम्मीदे होती है सब की अपनी मांगे होती है और कभी कभी ये आप पर इतना हवी होता है कि आप आखिरकार यही सोचते हो कि आगे बढ़ने के लिए ये बहुत जरूरी होता है आगे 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 और मांगे पूरी करनी होती है पर आज नहीं तो कल आप जरूरी ये कहना सीख जाओगे कि ना मैं आराम करूँगी मुझे अब थोड़ी नेंद चाहिए मुझे थोड़ा सुकून चाहिए अगर आप ऐसा करोगे तो जानोगी कि शैतान के लिए अब आपकी सोच पर काबू पाना मुश्किल है पर फिर भी इसका मुख्य इलाज है प्रभू का वचन जानना और तीसी से उसका लागू करन करना बैबल कहती है हमारी युद के शस्त्र देहिक नहीं है बलकि वे गणों को ढ़ा देने में परमीश्वर के द्वारा सामर्थी है हमारे शस्त्र देहिक नहीं है वे आत्मिक शस्त्र है और प्रभू का वचन तो नंबर एक आत्मिक शस्त्र है जो हमारे पास है येशु इसका वर्णन है लुका चार में जब येशु पर शैतान ने हमला किया था तब वो येशु के मन में ऐसा कुछ डालता था जो सच नहीं था और येशु ने उसे कहा ऐसा लिखा है और वो जूट को फटकारते थे ऐसा चार बार हो है कि कभ हम कमजोर पड़ जाते हैं और कभ इस तरह के हमले के लिए तयार नहीं होते ताकि हम ऐसा कोई विचार आते ही उसका सामना प्रभू के वचन से कर पाएं बाइबल वास्तों में कहती है कि शैतान क्या आते ही उसका सामना करो, इसका जिक्र एक पत्रस में भी है, और मेरे लिए मेरे जीवन में ये एक और बड़ी और बेहत बड़ी बात ही, शैतान को अपने दिमाग में 15 से जादा मत खिलने दो, उससे पहले आप उससे अपना से ये कहना चाहिए कि नहीं, मैं ऐसा घिनोना विचार नहीं करूंगी, जी, ये अच्छा है, ये सवाल है, फिनिक्स की डॉन से जो कहती है, मेरे पती को गुजरे तीन साल हुए है, और उनके जाने के बाद मुझे पता चला कि उनके कई स्त्रीयों के साथ नाजाय संबन थ जिसके लिए मैंने उन्हें माफ किया है, पर ये बातें, रोजाना मेरे मन में आती है, मैं कैसे इससे मुक्त हूँ? किस लिए लगी? क्योंकि आपने जिस से प्यार किया था वो एक बेवफा निकला, खेर एक तरह से ये दुख दायक है, सबसे पहले शेयतान आपको ये जताएगा कि आप में ही कोई कमी थी, अगर आप बहतर होती तो अगर आपने ये किया होता, अगर आपने वो किया होता, अगर आपने कुछ और किया होता, मसी में आप कौन है, ये जानकर कोओ कि शायद मैं आदर्श पत्नी नहीं थी पर बेवफा ये कोई कारण नहीं था, और मैं ये अब इस बात पर गोर करो, मैं इस बात से अपनी बची हुई जिन्दगी तबाह नहीं करूंगी, मेरे ख्या खुद को व्यस्त रखो, ये वो हल है जो मैं अपने जीवन में करती थी, जब मुझे अतीद की कोई बात परेशान करती थी, मैंने सच में ये जाना कि व्यस्त रहना मददगार साबित होता है, जाकर ऐसा कुछ करो जो अलग हो, उस कुरसी को छोड़ कर खड़े रहो, जिस आपसे ज्यादा आहत हुआ है और उनकी इस विशे में सहाईता करो, सारान्श में कहूं तो ये सारी बात एक रात में भुलाएं नहीं भूलती, क्योंकि जब आप गहरी चोट खाते हैं, जिसका मुझे एहसास है तो वो घाव दिल में होता है, आपकी भाउना उपर वो घा आप प्रभू के साथ वक्त बिताएं, प्रभू के साथ वक्त बिताने का अर्थ क्या है, रोजाना उनसे ये कहो कि प्रभू मैं यहां हूँ, मैं अपने दम पर कुछ नहीं हूँ, मैं खुद सही सोच अपना नहीं कर सकती, खुद को सही साबित नहीं कर सकती, पर आपका व प्रभू आपको दोगनी आशिश देंगे आपकी पूर्व तकलीफ के लिए आपके दोग के लिए दोगना सुख और अगर आप इन वचनों से लिपट कर प्रभू में द्रड बने रहे तो वो आपकी भावना आए और याने स्वस्था कर देंगे ऐसा जरूर होगा यह रात जान तो पर चल कर खुद का सम्मान करोगे तो अपने मन के बारे में हर एक बात की जानकारी पालोगे मन को पर्खो मन से जुड़े हुए हर वचन का अभ्यास करो विचारों के बारे में बाइबल क्या कहती है देखो मन से सम्मंदित पुस्तके पढ़ो मन से सम्मंदित सीड सुनो और डीवीडी देखो देखो आप शयतान से जंग लड़ने जाते हैं तब आपको उससे कहना है मैं यहां से हार मान कर कभी नहीं जाओंगा मैं ही जीतूंगी जॉइस मायर मिनिस्ट्रीज में आप हमारे लिए कितने एहम है इसका आपको अंदाजा नहीं हम आपके आभारी हैं और हम धन्यवाद करते हैं अपने सब मित्रों और सहयोगियों का कि उन्होंने इस विश्वव्यापी से काई को संभव बनाया मिलकर हम भूकों को खिला रहे हैं गरीबों को पहना रहे हैं और कई देशों में सुसमाचार पहुँचा रहे हैं रिप्या हमसे संभर करें या विजिट करें jmmindia.org पर आज ही अपनी प्रात्रा के अनुरोद बताने के लिए हमारे साधरों के बारे में और जानकारी और जॉइस की सभाओं का शडियूल जानने के लिए और हमारे सहयोगी बन जाएं दुनिया भर में मसी का प्रेम बढ़ने के लिए ये कारेकरम जॉयस मायर मिनिस्ट्री के मित्रों और पार्टनर्स द्वरा प्रयूजित है